Hey guys good morning welcome to my channel Samarth baby blog में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। मैं बहुत अच्छा हूँ, बहुत अच्छी हूँ सॉरी और आज का मैं अपना Vlog स्टार्ट कर रही हूँ मॉर्निंग से। थोड़ा सा रूटीन आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। मैं बना रही हूँ यहाँ पे कढ़ी। क्योंकि आज सब्ज़ी वगैरह खाने का मन नहीं था इसलिए और इस साइड देख सकते हैं मैं बना रही हूँ बाबू के लिए थोड़ा सा दलिया बनाऊँगी। तो दलिया में टमाटो और मटर डाल रखी हूँ क्योंकि ना बाबू को मटर बहुत पसंद है। अगर मैं कुछ भी बनाती हूँ तो मटर ज़रूर डालती हूँ बाबू के लिए। क्योंकि मटर चुन चुन के वो खाता है इसीलिए। और आज काफ़ी टाइम बाद मन किया था कि आज बना लेते हैं कढ़ी तो इसी वजह से बना रही हूँ। और थोड़ा सा मुझे लिक्विड फॉर्म में ही अच्छा लगता है। वैसे तो मुझे पसंद ही नहीं है, मैं बहुत कम खाती हूँ। ज़्यादा मनीष जी और मेरे फादर इन लोग को बहुत पसंद है तो उन्हीं की वो फरमाइश थी तो आज मैंने बनाया है मॉर्निंग में ही। और अभी टाइम हो रहा होगा एट थर्टी के अराउंड। आज मैं जल्दी उठ गई हूँ। उठने के बाद मैंने सोचा दलिया बना देती हूँ क्योंकि बाबू को उठते ही थोड़ा सा भूख लग जाता है। तो इस वजह से तो जब तक दलिया होगा तब तक रूम में झाड़ू वगैरह लगा लूँगी मैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं बाबू उठ गया है तो मैं बाबू को खिला रही हूँ दलिया और साइड में मनीष जी सोए हुए अभी भी क्योंकि तीन बजे उनका, तीन बजे नाइट में आते हैं वो तो फिर इस वजह से मैं भी नहीं उठाती हूँ उनको। हम लोग भी लेट ही उठते हैं, लेकिन मैं अब सोच रही हूँ कि मैं अपना रूटीन चेंज करूँ, मैं जल्दी उठ जाया करूँ। आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा उठना चाहिए या नहीं, क्योंकि हम थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं, हम लेडीज़ जो होते हैं कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं। और ये बाय बाय कर रहा है किट्टू मॉर्निंग में उठ के साथ ही बच्चों को खिलाना चाहिए, कुछ ना कुछ तो खिलाना चाहिए उठते के साथ ही, क्योंकि नाइट में ही वो कुछ खा के सोता है। उसके बाद फुल नाइट बस वही थोड़ा बहुत जो फ़ीड करता है वही करता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं लगा रही हूँ सब्ज़ी, इतना छोटा स्पेस है यार, इतना ज़्यादा मुझे प्रॉब्लम होती है सब्ज़ी वगैरह लगाने में। और इतना सारा सब्ज़ी हम लोग एक मतलब वन वीक का एक ही बार ले आते हैं, थोड़ा बहुत हरी सब्ज़ियाँ लेनी होती है तो ले लेते हैं। इसी वजह से मतलब स्टोर करना मेरे लिए मुश्किल है, क्योंकि अभी मैं फ्रिज हमारा चल नहीं रहा है और मैं चला भी नहीं रही हूँ। कुछ रीज़न है वो मैं आप लोगों को बाद में बता दूँगी क्या रीज़न है, क्यों नहीं चला रही हूँ मैं फ्रिज। तो यहाँ पे देख सकते हैं सारी सब्ज़ियाँ हैं, सबको भी लगाना है। किचन देख सकते हैं कितना छोटा है, नाइट का बर्तन भी रखा है धोने के लिए, सिंक भी नहीं है। काफ़ी मतलब प्रॉब्लम हो रही है मुझे बहुत ज़्यादा, बट क्या करें, कुछ नहीं कर सकते अभी। तो यहाँ पे देख सकते हैं काफी सारा गोभी था ऑलरेडी और फिर गोभी आ गया। मैं सोच रही हूँ ना गोभी को कट करके सुखा के रख लूँगी, ताकि फिर ना ये बारिश वगैरह के टाइम पे, जिस टाइम पे गोभी नहीं मिलता उस टाइम पे फिर बना लूँ। मैं यही सोच रही हूँ जितनी सारी गोभी है ना सबको काट के ना सुखा लूँ, एक का तो पकौड़ा बन जाएगा, बाकी को सुखा दूँ। तो बैगन है, बैगन मुझे लग रहा है कुछ खराब बैगन भी है, नाइट के टाइम में दिखा नहीं था अच्छे से, इस वजह से। और मैं जाती हूँ तो मैं अच्छे से चुन के लाती हूँ सब्जी, बाकी तो <laughs> चुनते ही नहीं है लोग।
हे गाइस मैं नहा के आ चुकी हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं, आज मैंने वेयर किया है फ्रॉक सूट। काफ़ी टाइम बाद रखा हुआ तो मैंने सोचा चलो वेयर कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने यही वेयर किया और ये किटू की मस्ती चल रही है डैडू के साथ। मनीष जी बाहर ब्रूस कर रहे हैं, ये बार बार जा रहा है, फिर भाग के आ रहा है। रोशनी इस वजह से दिखा नहीं साफ़ उधर। और काफ़ी दिनों बाद मैं आज ब्लॉग शूट कर रही हूँ। चार पाँच दिन बाद ब्लॉगिंग कर रही हूँ मैं। पता नहीं क्यों मन ही नहीं होता कि ब्लॉगिंग करूँ, क्योंकि बस <laughs> रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है वीडियोस पे तो पता नहीं थोड़ा सा दिल दुखता है। और एक बात और बताना है आप लोगों को मुझे। तो देखिए सबसे पहले मैं जैतून ऑयल लगाती हूँ, बॉडी लोशन वगैरह मैं कुछ भी यूज़ नहीं करती हूँ। नहा के आने के बाद तुरंत जैतून ऑयल ही लगाती हूँ या एलोवेरा जेल। अभी मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है जैतून ऑयल लगाना। आप लोग एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा, इससे बहुत अच्छा बेनिफिट होता है। स्किन मतलब पूरा दिन हो जाता है, थोड़ा सा भी नहीं फटता है और जो ड्राई स्किन लगता है ना वो भी नहीं होता है। और यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ बाबू का क्रीम। एक्चुअली मेरा लैक्टोकैलेमाई ख़त्म हो चुका है, मैं लैक्टोकैलेमाई ही यूज़ करती हूँ, बट यहाँ पे मैं लगा रही हूँ काजल। तो हाँ, मुझे आप लोगों से बात करनी थी कि गाइस मेरे पास कमेंट तो आता है लेकिन लाइक मुझे नहीं मिलता है, तो मैं आप लोगों को बता दूं प्लीज़ लाइक किया कीजिए। और अब ये सिस्टम हो गया है, हम हमें पता चलता है किसने हमें लाइक दिया है, किसने डिसलाइक दिया है और किसने लाइक नहीं दिया है, किसने ओनली कमेंट किया है, तो वो पता चल जाता है हम लोगों को जब लाइक करते हैं तो। एज अ यूट्यूबर पता चल जाता है। तो प्लीज़ लाइक दिया कीजिए। जो लोग लाइक नहीं करते हैं वीडियो को कमेंट करके भूल जाते हैं, तो प्लीज़ लाइक they दिया कीजिए। लाइक से कुछ नहीं, हम लोगों को थोड़ा सा अच्छा लगता है, खुशी मिलती है कि हाँ मेरी वीडियो पे इतनी लाइक मिली है। तो चलिए अब चलते हैं पकौड़े बनाने के लिए। कढ़ी चावल बन चुका है, तो यहाँ पे मैं आ गई हूँ किचन में। तो देख सकते हैं मैं बेसन डाल रही हूँ। थोड़ा सा लॉन्ग बर्तन लेना चाहिए था मुझे, लेकिन मैं छोटे ही मतलब कटोरा ले रही हूँ, क्योंकि ना नाइट में जो पकौड़े बनाऊंगी वो रात में ही बेसन घोलूंगी, अभी उतना ही घोलूंगी जितना कि बना सकूँ मैं। तो इसमें ऐड कर रही हूँ सॉल्ट। थोड़ी सी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ और बाद में देखना आप लोग पकौड़े इतनी अच्छी। अभी जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ, मैं खा चुकी हूँ, रियली बहुत अमेजिंग बना, एकदम क्रिस्पी लगा था खाने में, बहुत अच्छा लगा खाने में पकौड़े। पता नहीं मुझे भी नहीं लगा कि मतलब ऐसा बन जाएगा मुझसे, लेकिन बन गया। तो यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, ज़्यादा कुछ नहीं डालूंगी इसमें, सिंपल जो डलता है वही डाल रही हूँ मैं।
और खाने वाला सोडा जो है, ये मेन इंग्रेडिएंट है पकौड़े के लिए, क्योंकि इससे बहुत सॉफ्ट, क्रिस्पी और फूला फूला सा बनता है। पहले मैं डालती नहीं थी, लेकिन फिर मम्मी को देखती थी ना कि मम्मी डालती है, तो फिर मैंने भी डालना स्टार्ट कर दिया। यहाँ पे मैंने डाला थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। तो बस उसको मैं देख सकते हैं। अब सबसे पहले मैं आलू का बनाऊंगी और गोभी का भी बनाना है, लेकिन मैं आप लोगों को आलू का ही प्रॉपर दिखाऊंगी, गोभी का फिर किसी और दिन दिखाऊंगी, फिर ना ज़्यादा लॉन्ग हो जाएगा। वैसे ही ब्लॉग लॉन्ग हो जाता है, छोटा करते करते भी लॉन्ग हो ही जाता है, कुछ भी कर लो। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे मैंने रख दिया है सारे पकौड़े कैसे हाफ हाफ में ये एक ही तरफ। अब मैं पलट रही हूँ, कितने फूले फूले भी और फूलेंगे ये पकौड़े, और बहुत अच्छा लगता है खाने में, बहुत यम्मी लगा, बहुत ज़्यादा। अभी आप लोग देखिएगा, इसको मैं एक्चुअली रिफाइंड ऑयल में फ्राई कर रही हूँ, डीप फ्राई, इसीलिए अगर सरसों ऑयल में करती तो ये तुरंत ब्राउन हो जाता है और फिर मेरे से ना कच्चा ही रह जाता है, बीच में आलू पक नहीं पाता है सही से, इसीलिए मैं रिफाइन में करती हूँ। रिफाइन में थोड़ा सा टाइम लगता है लेकिन बहुत अच्छे से पकता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कैसे पकौड़े का कलर बिल्कुल चेंज हो रहा है। इसको थोड़ा सा और मैं ब्राउन होने दूंगी दोनों तरफ से, और फिर इसको निकाल लूंगी और फिर मैं आप लोगों को दिखाऊंगी इसको प्लेट में रख के। तो ये देख सकते हैं कितना यम्मी लग रहा है पकौड़े। आप लोग मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग किस तरीके से बनाते हैं। और तो देख सकते हैं ये बिल्कुल पकौड़े जो हैं बिल्कुल फूले फूले से हैं और बहुत बहुत अच्छा बना है, बहुत अच्छा बना है। तो यहाँ पे अब हम लोग खाना निकाल चुके हैं, तो ये अकेली मैं नहीं खाऊंगी, मनीष जी भी खाएंगे। दो स्पून लगा हुआ है, धनिया की चटनी है और आलू गोभी के पकौड़े। यहाँ पे सैलेड, आजकल मैं सैलेड जरूर खाती हूँ और कढ़ी सैलेड खाना।
हे गाइस गुड आफ्टरनून और अभी टाइम हो रहा है यस एक बज रहा है, दिखा। ये देख सकते हैं, एक बज रहा है, एक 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 एक। दिखा? तो हाँ हम लोग खाना वगैरह खा चुके हैं और मनीष जी अभी बाहर गए हैं बाबू को लेके, पता नहीं क्या हो गया नाक में, बहुत इचिंग हो रही है। जब मैंने नोजपिन उतार दिया था ना तब नहीं हो रही थी। अभी मुझे बनाना है, कपड़े वॉश करना है, फिर बनाऊंगी चाय, जब जाके मुझे थोड़ी सी राहत मिलेगी। नहीं तो आज मैंने आप लोगों के साथ अपना मॉर्निंग रूटीन शेयर किया है, प्रॉपर नहीं हो पा रहा है लेकिन जितना हुआ मैंने शूट किया है। तो चलिए गाइस कपड़े वगैरह वॉश करके फिर मिलती हूँ।
हे गाइस मैं आ गई हूँ छत पे कपड़े वॉश कर लिए हैं कपड़े डालने के लिए। तो यहाँ पे मैं कूलर का स्टैंड लूँगी। रखा हुआ है छत पे कूलर का स्टैंड। तो इस पे ही बाबू के छोटे छोटे कपड़े डालती हूँ, क्योंकि अलगनी पे डालने पे ना डर होता है कहीं उड़ ना जाए। बेशक से चिमटी लगाते हैं, लेकिन फिर भी हवा इतनी तेज है ना कि उड़ने का डर रहता है और छोटे बच्चों का कपड़ा उड़ जाए पता भी नहीं चलेगा कहाँ गया नहीं गया। इसीलिए मैं इसी पे डालती हूँ ताकि अगर उड़ भी जाए तो तो छत पे ही रहेगा और इधर उधर नहीं जाएगा। काफ़ी टाइम बाद मैंने ये फ्रॉक पहना है, मुझे लग रहा है कि मैं थोड़ी सी पतली हुई हूँ। आप लोग कमेंट करके मुझे बताइएगा। और ये वाला ब्लॉग मैं यहीं पे एंड करूँगी, मिलूँगी आप लोगों से नेक्स्ट ब्लॉग में। और मेरा 2020 जब से आया है तब से मेरा बिल्कुल बेकार टाइम चल रहा है, जब से 2020 आया है। मतलब कोई अच्छी खबर जो सुनने को मिले नहीं मिला है। और जहाँ तक कि होता है बुरी खबर ही मिलती है सुनने को। सच में दिल इतना घबराता है ना बहुत ज़्यादा कि बस हम तो यही दुआ कर रहे हैं कि भगवान और कोई बुरी खबर ना सुनाए हमें। और क्या बुरी खबर है वो सब मैं आप लोगों को विस्तार से दूसरे ब्लॉग में बता दूँगी अच्छे से। लेकिन बस ये है कि मैं भगवान से अभी यही प्रे कर रही हूँ, यही दुआ कर रही हूँ कि भगवान और बुरी खबर मुझे ना सुनाए, ना सुनने को मिले। बस यही है। और सारे कपड़े देख सकते हैं फैल गया है। और भी लोगों के कपड़े हैं छत पे, क्योंकि यहाँ पे मैं रेंट रेंट पे रहती हूँ और भी लोग रहते हैं। तो जा रही हूँ नीचे की तरफ, ये गद्दा ऊपर डाली हूँ आज। मनीष जी से डलवाई थी क्योंकि बाबू सुसु करता है तो बहुत ज़्यादा गीला गीला सा लगता है, तो धूप में डालने से सही रहता है। और यहाँ पे पौधे लगे हुए हैं, मॉर्निंग के टाइम पे देखने में बहुत अच्छा लगता है, कहते ना आंखों को आराम मिलता है। तो चलिए guys, bye bye, take care.